आज का हमारा टॉपिक है divide a line segment into a given ratio method one. इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम एक लाइन सेगमेंट को गिवन रेशो में किस तरह से डिवाइड कर सकते हैं और इस वीडियो में हम मेथड वन को डिस्कस करेंगे। इसके लिए हम एग्जाम्पल लेते हैं divide a line segment C D of length seven centimetre in the ratio three to four. यानी हमने एक लाइन सेगमेंट सी डी जिसकी लेंथ होगी सेवन सेंटीमीटर उसको थ्री रेशो फोर में डिवाइड करना है। यानी हमने लाइन सेगमेंट को इस तरह से डिवाइड करना है कि अगर उसके थ्री रेशो फोर का मतलब है कि three plus four total seven parts किए जाएं तो थ्री पार्ट्स एक तरफ हों और फोर पार्ट्स एक तरफ हों। तो हम देखते हैं कि हम ये कंस्ट्रक्शन किस तरह से करेंगे। तो सबसे पहले हम एक line segment C D draw करेंगे जिसकी लेंथ होगी सेवन सेंटीमीटर। तो हम एक स्केल लेंगे और इसकी मदद से यहाँ पर सेवन सेंटीमीटर का एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ कर लेते हैं। तो ज़ीरो से सेवन तक हम एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये एक लाइन सेगमेंट है सेवन सेंटीमीटर का। इसको हम नाम देंगे सी डी और इसकी लेंथ है सेवन सेंटीमीटर। तो हम अपना पहला स्टेप लिखेंगे draw C D of length seven centimetre, यानी हमने सेवन सेंटीमीटर का line segment C D draw कर लिया है। अब इसके बाद ये जो हमने लाइन सेगमेंट ड्रॉ किया है इसको हमने थ्री टू फोर रेशो में डिवाइड करना है। इसके बाद हम क्या करेंगे, हमने पॉइंट सी और डी के ऊपर एक्यूट एंगल ड्रॉ करना है। एक्यूट एंगल वो एंगल होता है जो 90 डिग्री से छोटा हो। तो हम इसके लिए एक प्रोटेक्टर लेते हैं और प्रोटेक्टर का मिडल पॉइंट हम रखते हैं पॉइंट सी के ऊपर। पहले हम पॉइंट सी के ऊपर एक्यूट एंगल को ड्रॉ करेंगे। तो एक्यूट एंगल 90 से छोटा हम कोई भी ले सकते हैं, तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ 30 डिग्रीज। तो ये हमने 30 डिग्री के सामने यहाँ पर मार्क लगाया है, यानी प्रोटेक्टर का मिडल पॉइंट हमने सी पर रखा है और इसकी ज़ीरो वाली लाइन को लाइन सेगमेंट सी डी के साथ रखते हुए यहाँ से ज़ीरो काउंट करते हुए जाएंगे और 30 के सामने हमने पॉइंट लगाना है। हम कोई भी एक्यूट एंगल यहाँ पर 40, 50, 20 कोई भी ड्रॉ कर सकते हैं। अब हम यहाँ से प्रोटेक्टर हटाकर स्केल की मदद से इस निशान को सी के साथ मिलाते हुए एक रे ड्रॉ करेंगे। इस तरह से हम स्केल रखेंगे और पॉइंट सी को इस निशान से मिलाते हुए एक रे ड्रॉ कर लेते हैं और इस रे को नाम दे देते हैं सी ई का, और ये एंगल हमने ड्रॉ किया है 30 डिग्रीज का। तो ये स्टेप हम लिखेंगे at point C draw a ray C E making an angle of 30 degrees with C D, यानी हमने पॉइंट सी पर एक रे ड्रॉ की है सी ई जिसने सी डी के साथ कितना एंगल बनाया है 30 डिग्रीज। हमने जो भी एंगल यहाँ पर लेना है उसको हम स्टेप्स में लिख लेंगे। तो जितना एंगल हमने पॉइंट सी पर लिया है अब इतना ही एंगल हमने पॉइंट डी पर लाइन सेगमेंट सी डी के दूसरी तरफ बनाना है। यानी अब हम प्रोटेक्टर लेंगे और उसका मिडल पॉइंट रखेंगे डी पर और इसको इस तरह से दूसरी तरफ रखेंगे।
तो हमने सी डी के ऊपर 30 डिग्री का एंगल ड्रॉ किया था, तो हम सी डी के नीचे भी 30 डिग्री का एंगल ड्रॉ करेंगे। तो अब इस लाइन के साथ ये वाला ज़ीरो है, तो इसको देखते हुए आएंगे और 30 के सामने यहाँ पर, यहाँ पर हम एक निशान लगा लेंगे इस तरह से। अब हम प्रोटेक्टर रिमूव करके स्केल की मदद से पॉइंट डी को इस निशान से मिलाते हुए एक रे ड्रॉ करेंगे। तो ये हमने एक रे ड्रॉ की है, इसको नाम दे देते हैं डी एफ का और ये पॉइंट लिखेंगे at point D on the opposite side of C D draw a ray D F, यानी अब हमने पॉइंट डी पर सी डी के ऑपोजिट साइड पर एक रे डी एफ ड्रॉ की है which makes the angle of 30 degree with C D, जिसने सी डी के साथ 30 डिग्री का एंगल बनाया है। अब हमने प्रोटेक्टर की, अ, सॉरी, कंपास की मदद से छोटी-छोटी आर्क्स लगानी है रे सी ई और डी एफ पर, लेकिन कितनी आर्क्स लगानी है, हमें रेशो दी गई है थ्री टू फोर। तो सबसे पहले हम रेशो को ऐड कर लेते हैं, यानी थ्री प्लस फोर करेंगे तो ये आ जाएगा सेवन। इसका मतलब है कि हमने सी ई के ऊपर भी सेवन आर्क्स लगानी है और डी एफ के ऊपर भी सेवन आर्क्स लगानी है। तो अब हम एक कंपास लेते हैं इस तरह से और इसको मुनासिब रेडियस में खोल लेंगे। इसको हम इतना खोल लेते हैं कि हम आसानी से आर्क्स को ड्रॉ कर सकें, और जितना अभी हमने कंपास को खोला है इतना ही पूरी कंस्ट्रक्शन में इतना ही खोलना है, इसको चेंज नहीं करना। तो अब हमने कंपास का नीडल पॉइंट रखना है पॉइंट सी के ऊपर और हम इतने ही रेडियस की आर्क्स लगाते जाएंगे। तो हम पहले एक आर्क लगाएंगे जो सी ई को कट करेगी, जिस पॉइंट पर कट करेगी इस पॉइंट को पी कह देंगे और अब पॉइंट पी पर कंपास का नीडल पॉइंट रखकर एक और आर्क लगाएंगे जो एक और पॉइंट पर सी ई को कट करेगी। इस पॉइंट को हम क्यू कह देते हैं। फिर क्यू पर हमने कंपास का नीडल पॉइंट रखना है और एक आर्क लगानी है और ये सी ई को पॉइंट are पर कट करेगी। फिर हम कंपास का नीडल पॉइंट रखते हैं आर के ऊपर और अब एक और आर्क लगाएंगे जो सी ई को कट करेगी पॉइंट एस के ऊपर। टोटल हमने सेवन आर्क्स लगानी है। तो अभी तक हमने कितनी आर्क्स लगाई हैं? One, two, three, four. Three arcs हमने और लगानी है। तो अब हम पॉइंट एस पर कंपास का नीडल पॉइंट रखते हुए एक और आर्क लगा लेते हैं जो इसको कट करेगी पॉइंट टी पर। अब टी पर हमने कंपास का नीडल पॉइंट रखना है और एक आर्क लगानी है जो इसको यू पर कट करेगी। और अब यू पर हमने कंपास का नीडल पॉइंट रखना है और एक आर्क लगाएंगे जो इसको पॉइंट we के ऊपर कट करेगी। तो ये टोटल हमने one, two, three, four, five, six, seven arcs लगा दी हैं। तो ये स्टेप हम लिख लेते हैं, draw seven arcs of suitable radius, यानी हमने सेवन आर्क्स लगाई हैं सूटेबल रेडियस की to cut the ray C E at points P, Q, R, S, T, U and V. तो इन पॉइंट्स पर इन आर्क्स ने सी ई को कट किया है और ये आर्क्स हमने लगाई हैं यूजिंग कंपास। अब यही प्रोसीजर हमने रे डी एफ के लिए करना है, यानी कंपास को दोबारा से लेना है और उसको उतना ही खोले रखना है और उसका नीडल पॉइंट रखेंगे डी पर और अब हम आर्क्स लगाएंगे डी एफ के ऊपर इस तरह से। तो अब हम आर्क लगाएंगे जो डी एफ को कट करेगी और इस पॉइंट को हम कह देते हैं जी। फिर जी पर हम कंपास का नीडल पॉइंट रखेंगे और एक आर्क लगाएंगे जो इसको कट करेगी पॉइंट एच के ऊपर। फिर एच पर हमने कंपास का नीडल पॉइंट रखना है और डी एफ को कट करेंगे पॉइंट आई के ऊपर। उसके बाद हम पॉइंट आई पर कंपास का नीडल पॉइंट रखेंगे और डी एफ को कट करेंगे पॉइंट जे के ऊपर। इसके बाद जे पर रखेंगे और एक और आर्क लगाएंगे जो इसको कट करेगी पॉइंट के के ऊपर। इसके बाद एक और आर्क लगाते हैं और ये इसको कट करेगी पॉइंट एल के ऊपर। तो ये टोटल कितनी आर्क्स हो गई हैं? 1, 2, 3, 4, 5, 6। ये टोटल 6 आर्क्स हो गई हैं। हमने एक आर्क और लगानी है। तो अब हम पॉइंट एल के ऊपर कंपास का नीडल पॉइंट रखकर एक आर्क लगाएंगे जो इसको कट करेगी पॉइंट एम के ऊपर। अब ये स्टेप लिख लेते हैं, draw 7 arcs on to cut ray D F, यानी हमने डी एफ को कट किया है 7 आर्क्स की मदद से with suitable radius at points G, H, I, J, K, L and M. तो इन पॉइंट्स पर इन 7 आर्क्स ने डी एफ को कट किया है। तो अब हमने 7 आर्क्स लगा ली हैं। अब हम इसको थ्री रेशो फोर में डिवाइड कर लेंगे। तो हम पॉइंट सी से थर्ड जो पॉइंट होगा उसको हम, अ, मार्क कर लेते हैं, क्योंकि हमारी रेशियो है थ्री टू फोर। तो पॉइंट सी से थर्ड पॉइंट कौन सा होगा? 1 2 3, थर्ड पॉइंट होगा आर। तो इसको हम मार्क कर लेते हैं। तो इसको मैंने ब्लैक कलर से मार्क कर दिया है। इसी तरह पॉइंट डी से हम फोर्थ पॉइंट को मार्क करेंगे। ये 1 2 3 और 4, यानी हमने पॉइंट जे को मार्क करना है। और ये स्टेप लिखेंगे from point C mark third point R and from point D mark fourth point J. तो हमने आर और जे को मार्क कर दिया है। इसके बाद हम आर और जे को ज्वाइन कर देंगे और line segment R J line segment C D को एक पॉइंट पर कट करेगा। तो हम स्केल रखेंगे और स्केल की मदद से आर और जे को कट कर देते हैं, सॉरी ज्वाइन कर देते हैं, जो कि सी डी को कट कर रहा है पॉइंट ओ के ऊपर। तो हम लिखेंगे join point R and J to cut at C D at point O, यानी हमने आर और जे को ज्वाइन किया है लाइन सेगमेंट के साथ जिसने सी डी को पॉइंट ओ पर कट किया है। तो अब हम देख सकते हैं कि सी से ओ तक हमारे पास आ जाएंगे 3 पार्ट्स और ओ से डी तक आ जाएंगे 4 पार्ट्स। तो हम लिखेंगे C O ratio O D is equal to three ratio four, यानी अब हमारे पास जो लाइन सेगमेंट था सी डी इसको हमने थ्री रेशो फोर में डिवाइड कर दिया है। तो इस तरह से हम किसी भी लाइन सेगमेंट को गिवन रेशो में डिवाइड कर सकते हैं। आज का हमारा टॉपिक था divide a line segment in a given ratio by method 1।